संसंद में रास्ट्रपति के अभी भाशन पर चर्चा का जवाब देते हुए प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने राहूल गांधी और कॉंग्रेस पर कई तंच कसे बाशन के बीच जब राहूल खड़े होकर कुछ बोलने लगे तो मोधी ने उनकी तुलना ट्यूब लाइट से की परधान मंतरी ने कहा मैं पिछले 30-40 मिनट से बोल रहा हूं इन तक करंट पहुंचने में इतना वक्त लग गया है बहुत से ट्यूब लाइट ऐसे ही होते हैं इस पर राहूल ने कहा कि मोधी लोगों की असली मुद्दो से भटकाते हैं वे कॉंग्रेस और पाकिस्ता इसको समझा देंगे कि हिंदुस्तान के युवा को रोजगार देने बिना यह देश आगे नहीं बढ़ सकता है यह महने ऐसे सुनिनमस्कार करूँगा ऐसे सुनिनमस्कार करूँगा कि मेरी पीट को भी हर डंडे जलने की ताकत वाला पड़ा कि यह जो नरेंद्र मोदी अभी भाषन दे रहा है मैं आपको बता रहा हूं छे महीने बाद साथ आठ महीने बाद यह घर से नहीं निकल पाएगा हिंदुस्तान के युवा इसको ऐसा जंड़ा मारेंगे इसको समझा देंगे कि हिंदुस्तान के युवा को रोजगार देनेक बिना ये देश आजे नहीं बढ़ सकता है मैंने कॉंगरेस के एक नेता का कल गोषणा पत्र सुना उन्होंने गोशना की है कि छे महने में मोधी को डंडे मारेंगे और ये बात सही है कि ये काम जड़ा कठीन है तो तयारी के लिए छे महने तो लगते ही है तो छे महने का समय तो अच्छा है लेकिन मैं भी छे महने में ताई किया हूँ कि रोज सुरे नमस्कार के संख्या बढ़ा दूँगा ताकि अब तक करीब 20 साल से जिस प्रकार की गंदी गालिया सुन रहा हूँ और अपने आपको गाली प्रूप बना दिया है छे महने ऐसे सुरे नमस्कार करूँगा मानिया थे कि मैं तीस चालीस मिनिट से बोल रहा था लेकिन करंट पहुंचे पहुंचे इकनी देर लगी जे बीडी बैंक्वेट्स लाए हैं इंक्रेडिबल मारिज पलेस राजगराना और फानेस बैंक्वेट अल जोती गार्डन वोल्ड ग्लास केटरिंग, सेंट्री एर कंदिशन, लुश ग्रीन लॉंच, से अफ दी आर्ट लाइटनें आजगराना एंड जोती गार्डन अजे बीडी बैंक्वेट्स एंटर्प्राइज ऐसे ही लेटेस ब्रबरे पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइज, शेर अड़ सब्सक्राइब करें घंडेवाद